दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल में। और आज मैं जा रहा हूँ हमारी safari storme के जो पिछले ब्रेक पैड हैं वो चेंज कराने के लिए। मैंने पहले एज़ यूजुअल शोरूम में कॉल किया था पता करने के लिए कि कितने में चेंज हो रहे हैं, तो उन्होंने मुझे कहा फोर थाउजेंड प्लस टैक्सेस में चेंज होंगे और जो उसमें ब्रेक पैड आते हैं वो टी वी एस ग्रिलिंग के आते हैं। तो सेम मैंने ओरिजिनल पैड्स बाहर पूछे तो वो उन्होंने मुझे बताया है अट्ठारह सौ रुपये के। तो अब मैं वो बाय करने जा रहा हूँ और मैं बाहर से ही लगवाऊँगा। कैसे लगवाऊँगा, क्या लगवाऊँगा, उसका सारा प्रोसेस मैं आप लोगों को दिखाऊँगा कि कैसे लगता है। बहुत इजी होता है, आप खुद भी कर सकते हैं अगर आपके पास टूल्स हैं तो। दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। और मैं आज ब्रेक पैड चेंज कराने के लिए आया हूँ पिछले, जो कि पूरी तरीके से ख़त्म हो गए हैं, क्या हुआ है वो अभी पता लगेगा। तो मैंने जो ब्रेक पैड वो है बाहर से ख़रीदे हैं, तो जब ये चेंज हो जाएंगे तो मैं आपको बताऊंगा डिफरेंस क्या डिफरेंस है। तो brake pads मैंने टी वी एस के ख़रीद लिए हैं। अब जो लड़का है वो टायर को निकालेगा और उसके बाद किस तरीके से वो खुलता है वो मैं आपको सारा दिखाऊंगा। दोस्तों तो ये जैसा कि आप देख रहे हैं टायर इन्होंने जैक पे उठा के खोल दिया है और ये जो आपको अभी ये जहाँ पे हाथ टच करेगा यहाँ पे आपका ब्रेक पैड चेंज होगा। कैसे होगा वो आप अभी देखिए। देख लेना पहले ख़त्म हुए भी या नहीं है, कैसे पता लगता है? मैंने इनसे पूछा कि ब्रेक पैड मेरे अभी कुछ चल सकते हैं या नहीं, तो इन्होंने मुझे कहा है कि आपके ब्रेक पैड पूरे ख़त्म हो गए हैं, तो अच्छा हुआ आपने टाइम पे आप यहाँ ले आए। तो अभी ये वो नट खोल रहा है जिसकी मैं बात कर रहा था। उस नट को खोलने के बाद ये इस जो क्लच सा बना हुआ है जो इसका है, इसको ये ऊपर उठाएगा। अच्छा ये वाली, इस हाँ
हाँ ये घस गया। अब नए नए आएंगे ना वो देखना इतने इतने होंगे।
अच्छा ये दोनों तरफ से ब्रेक लगाती है ना।
हाँ जी हाँ जी,
अच्छा तो ये जब घिस जाती है तो चूं चूं करने लग जाती है।
चूँ चूँ करने लग जाती है। फिर ये जैसे ज़्यादा ख़त्म हो गई, ये पत्ती लोहे के साथ लगेगी, लोहा टच होएगा, ये ख़राब कर देगी।
अच्छा टी वी एस ये इसी कंपनी की आएगी पाजी? तो देखिए वो जब नट खोल के आप इसको ये ऊपर उठाएंगे तो ये इस तरीके से यहाँ से ये एक स्प्रिंग सी निकलती है, नट होता है। इसके ऊपर आप ग्रीसिंग करेंगे तो ये ग्रीसिंग करने से ये फ़ायदा होता है कि आपका जो ब्रेक जब आप लगाते हैं या इनको खोलने बंद करने में आसानी रहती है। तो जब भी आप अपना ब्रेक पैड चेंज कराते हैं तो ग्रीसिंग ज़रूर करा, करा लीजिए। और ये जो आपको एम्प्टी दिख रहा है डिस्क के आजू बाजू में, इसमें आपका ब्रेक अभी लगेगा।
काम है जिसके लिए हम आए हैं वो ये है, ब्रेक पैड चेंज करा रहे हैं। तो जैसे ही चेंज हो जाते हैं तो आपको बताते हैं कितने का क्या पड़ रहा है।
ये वो चीज़ है जो आप इसकी ये मोटाई देख रहे हैं, जब ये घिस जाती है तो ये फिर यहाँ पे लगना शुरू हो जाता है लोहा, तो चूं चूं की आवाज़ आती है। तो अगर आपको अपने डिस्क बचाने हैं तो इसे टाइम से चेंज कर दो। ये अभी चल सकती थी तीन सौ चार सौ पाँच सौ किलोमीटर, बट मैं रिस्क नहीं ले रहा क्योंकि अगर आपका ये पैड डैमेज हो जाएगा तो ख़र्चा ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए टाइम रहते मैं इसको चेंज करा रहा हूँ दोनों पिछले टायरों की। तो कॉस्ट क्या पड़ेगी वो मैं आपको अभी बताता हूँ सारा कुछ। ये अब नई जो होती है ये इस तरीके से होती है, देखो कितना मोटा है। तो अभी ये लगेगी इसमें और उसके बाद फिर दिखाएंगे कैसा क्या काम करती है।
दोस्तों तो जैसा आप देख सकते हैं कि brake pads जो हैं वो फिट हो गए हैं और अब ये इनको दोबारा से टाइट कर रहा है। सेम प्रोसेस दूसरे टायर के साथ होगा।
रुक जा रुक।
तो उस तरफ वाला ब्रेक पैड चेंज हो गया भाई, अब हम कर रहे हैं इस तरफ वाला चेंज। फिर
सेम वही प्रोसेस है, नट खुलेगा, उसके बाद ये पुराने वाले जो ख़राब हो गए ये निकाले जाएंगे, इसके जो पेचेस हैं उनमें ग्रीसिंग की जाएगी और नया जो ब्रेक है वो इसमें फ़िट कर दिया जाएगा। तो बहुत सिंपल प्रोसेस है, आप भी ये कर सकते हैं अगर आपके पास सारे टूल्स हैं तो। तो ये था हमारा आज का शॉर्ट ब्लॉग कि किस तरीके से आप अपने brake pads को चेंज करा सकते हैं। और ये देखिए,
ये देखो ये हो गई है ख़त्म, ये टी वी एस की है, यही वापस से हम लगवा रहे हैं।
तो दोस्तों अब आप में से बहुत सारे जो भाई हैं वो ये पूछेंगे कि आपने बाहर से ये क्यों चेंज कराया। तो यार उसके पीछे का रीज़न मैं आप लोगों को उस ब्लॉग स्टार्ट होने के टाइम पे ही बता चुका हूँ कि प्राइस डिफरेंस बहुत ज़्यादा था। जब तक गाड़ी आपकी वारंटी में रहती है, मतलब कंपनी आपका सारा खर्चा बेयर करती है, तब तक तो आप जाके करा सकते हैं। बट सेम चीज़ के बारह सौ रुपये प्लस टैक्सेस ज़्यादा देना मुझे तो किसी तरीके से ये समझदारी का डिसीज़न नहीं लगा। इस वजह से मैंने ये बाहर से चेंज कराया। आपको पता होना चाहिए कि कौन सा प्रोडक्ट वो लगा रहे हैं और उसकी आप एक बार कॉस्ट मार्केट में ज़रूर पता कीजिए, ओरिजिनल प्रोडक्ट की ही। डुप्लीकेट मैं कभी भी आपको नहीं कहूँगा कि आप चार पाँच सौ रुपये बचाने के लिए डुप्लीकेट लगवा लें। तो जैसे मैंने आप लोगों को बताया, मैंने पहले वहाँ कॉल करके पता किया कि इसके अंदर कौन से आते हैं, एंड then मैंने सेम चीज़ बाय करके गाड़ी में लगवाई। तो अट्ठारह सौ रुपये का वो मुझे कॉस्ट किया और तीन सौ रुपये लगवाई के, तो टोटल मैंने जो पे आउट किया वो इक्कीस सौ रुपये पे किया। और कहाँ शोरूम में मुझे चार हज़ार प्लस टैक्सेस, जो कि near about forty four hundred rupees के आसपास बिल बनना था। तो अगर आप समझदारी से काम लें तो आप पैसे बचा सकते हैं। तो ये आज का ब्लॉग था। होप आप लोगों को ये सारा प्रोसेस पसंद आया हो। पसंद आया हो तो please like share and subscribe कर दीजिए। ऑनलाइन भी आपको ये ओरिजिनल पैड्स मिल जाते हैं, बहुत सारी डिफरेंट वेबसाइट्स हैं, अमेज़ोन पे भी है, बुडूमू पे भी है। बट मैं हमेशा प्रेफर करता हूँ कि अपनी आंखों के सामने बाय करने के लिए, तो मैं मैंने लोकल शॉप पे जाके बाय किया जिसका मुझे बिल will सब कुछ मिला है। तो इस तरीके से आप कुछ पैसे बचा सकते हैं अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाएं। होप आप लोगों को आज का ब्लॉग पसंद आया हो। पसंद आया हो तो please like share and subscribe ज़रूर कर दीजिएगा। आप लोग देखते तो बहुत हो, प्यार बहुत देते हो व्लॉग्स को। मैं देखता हूँ कि मेरे बीस बीस हज़ार व्यूज़ हैं, बट उतने लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो प्लीज़ ये मेरी एक रिक्वेस्ट है आप सभी लोगों से कि ऐसी और इन्फॉर्मेशन के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे जब भी मैं नया व्लॉग डालूँ तो आप लोगों को नोटिफिकेशन आ जाए। उसके लिए आप बेल आइकन दबा लीजिए। तो आज के व्लॉग में बस इतना ही, मिलते हैं अगले व्लॉग पे। तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye, take care.